वीके न्यूज राश्ट्र के नाम रमस्कार मैं अमर राब का स्वागत है वीके न्यूज से ये उर्फी जावेदे जिसको आपने भी स्क्रीन पर देखा अक्सर इसी तस्वीरों को लेकर ट्रोल होती रहती है और चर्चा में बढ़ी रहती है उर्फी की ये बोल्ड अदा और ये चमक दे कई जिहादी मांसिक्ता वाले लोगों के आखों में चुबन पैदा होती है और वो इसलाम मजभब का ग्यान झानने बैट जाते हैं पर उर्फी कभी उनकी बात नहीं मानी सलमान खान की मूवी थेटर पर पिट रही है तो कबीर खान की मूवी को लोग देखने नहीं जा रहे एक तरफ इस गैंग के लोग माथा पीट रहें तो दूसी तरफ सनातन का परचम लहरा रहा है एक तरफ उर्फी जावेद की इस तस्वीर ने तहलका मजा रखा है जो वहाँ वहाँ पर गीता के साथ नजर आई थी और बेहद ही सब ही खपड़ों में नजर आई थी जिसके बाद जिहादियों में हडका मच गया था लेकिन इसी बीच अब कुछ ऐसा हो गया जिसके बाद उर्फी जावेद की आसू नहीं थमरे कहीं लोग का ये भी कहना है कि जिहादियों ने उर्फी जावेद के साथ कुछ कर दिया जिसके बाद उर्फी जावेद मुश्किल में फस गई और वो रो रही है उर्फी अपने लुक्स की वज़े से नहीं बलकी अपने एक वाइरल वीडियो की वज़े से चर्चा में बनी हुई है सोशल मीडिया पर उर्फी का एक वीडियो तेडी से वाइरल हो रहा है जिसमें एक्टरस बूरी तरह रोते हुए देखी जा सकती है उर्फी जावेद वाइरल वीडियो में एक कैफे में बैट कर रोते हुए नजरा रही है वीडियो देखकर ऐसा लग रहा है कि दूर से किसी ने उनके रोनों का वीडियो बना लिया वीडियो में उर्फी एक शक्स को फोन में कुछ दिखा कर बुरी तरह रोते हुए दिखाई दे रही है वीडियो में उर्फी बुलू कलर की ओवर साइट टीशट पहने नो मेक अप में नज़रा रही है उर्फी का ये वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुब शेर किया जा रहा है कुछ फैंस उर्फी को रोते हुए देखकर परेशान हो रहे जबकि कुछ लोग उर्फी का मजाक उना रहे कई यूजर्स का मानना है कि उर्फी का ये वीडियो किसी शूट का है और वो रोने की एक्टिंग कर रहे हैं अभी तो ये सिर्फ उर्फी ही बता सकती है कि क्या वो वाकई में रो रही है या फिर ये किसी शूटिंग का सीन है अब आपकी क्या रहा है इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे हैं वीके न्यूस रास्ट ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूस चानल वीके न्यूस राश्ट्र के नाव